नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? कई दिन से हम पढ़ाई कर रहे हैं, आज एक कहानी सुने। आज सुषमा मैम का मन कर रहा है आपको एक कहानी सुनाऊं। कहानी बड़े ध्यान से सुननी है और फिर मैम उस कहानी में से कुछ पूछेंगे आपसे तो आपको पता होना चाहिए मैम ने क्या पूछा है। ये एक तरह से लिसनिंग स्किल भी हो गया आपका। लिसनिंग स्किल क्लास वन में भी करते थे इंग्लिश हिंदी में कि कुछ आपको सुनाया जाता था कहानी के रूप में और उसके बाद उन प्रश्नों के उत्तर होते थे, है ना? अब मेरी कहानी सुनिए जो मैंने आपके लिए स्पिन की है। I have woven a story for you. एक समय की बात है, एक कुत्ता और एक बिल्ली दोनों एक ही गली में रहते थे। तो एक दिन कुत्ते ने कहा बिल्ली को, बिल्ली चलो हम आपस में दोस्त बन जाते हैं, हम क्यों एक दूसरे को देख कर डरें या डराएं, हम दोनों दोस्त बन जाते हैं, सही है ना? बिल्ली ने कहा, हम्म, बिल्कुल गलत। कुत्ते ने पूछा, क्यों भाई, गलत कैसे हुआ? बिल्ली बोली, तुम उल्टा बोल रहे हो। कुत्ते ने कहा, इसमें क्या उल्टा है, सीधा बताओ क्या है? बिल्ली बोली, देखो भाई, मैं तो हूं छोटी सी जानवर और तुम हो बड़े, एक छोटा एक बड़ा, मुझे तो हमेशा ही तुमसे डरना पड़ेगा, भाई हमारी दोस्ती तो नहीं हो सकती, और ऊपर से तुम लंबे भी ज्यादा हो, मैं छोटी सी हूँ, ना भाई ना, मुझे तो डर लगता है तुम्हारे साथ दोस्ती करने से। अच्छा, कुत्ते ने कहा, भाई देख लो, मैं तो अकेला बोर होता हूँ आजकल, छुट्टियां हैं मेरी भी तुम्हारी भी, दोस्ती होगी तो मिलकर कभी बात भी कर लिया करेंगे। बिल्ली ने कहा, नहीं जी, पता चले मेरे पीछे पड़ गए आप, मैं आगे आगे भाग रही हूँ और तुम मेरे पीछे पीछे भाग रहे हो, और फिर भागते भागते मुझे कहीं किसी पेड़ के ऊपर चढ़ जाना पड़ेगा, तुम नीचे खड़े भऊ भऊ करते रहोगे, मैं ऊपर म्याऊं म्याऊं करती रहूंगी, तो भाई ये तो ठीक नहीं है, मैं ऊपर कितनी देर खड़ी रहूंगी? कुत्ते ने कहा, रहने दो, कितनी देर खड़ी रहोगी, तुम तो भागते भागते घरों के अंदर भी घुस जाती हो, मैं तो बाहर ही खड़ा रहता हूँ, कभी मैं किसी घर में घुसा? बिल्कुल भी नहीं, तुम तो अंदर चली जाओगी, छुप के बैठ जाओगी, मैं तो फिर दाएं देखूंगा कभी बाएं देखूंगा और तुम्हारा इंतजार करूंगा, दिन रात सुबह शाम तुम्हारा इंतजार किया करूंगा। बिल्ली बोली, कोई नया बहाना ढूंढो मेरे से दोस्ती करने का, ये बहाने तो पुराने हो गए। अच्छा, कैसे पुराने हो गए? और क्या, तू खा खा के मोटा होता जा रहा है, मुझे तो कुछ खाना ही नहीं मिलता, मैं तो पतली सी हूँ। कुत्ता बोला, अच्छा गर्मी है, चलो तुम्हें ठंडी ठंडी आइसक्रीम खिलाता हूँ। अरे आइसक्रीम, ठंडी चीजें खाने से तो डॉक्टर ने मना किया है, मुझे तो गरम गरम दूध पसंद है।
कुत्ता बोला, चलो आओ, मेरे पास तो आओ, जो चाहिए मैं वो खिला देता हूँ। बिल्ली बोली, ना ना ना, मैं तुम्हारे पास भी नहीं आऊँगी, तुम दूर ही रहो, दूर से ही मेरे को देखो, वही अच्छा। तो कुत्ते ने कहा, ठीक है, मैं दूर चला जाता हूँ। जैसे ही वो दूर जाने लगा, बिल्ली ने कहा, ओ संभलो, वहाँ गीला है, आप फिसल जाओगे, सूखी जगह में आ जाओ। कुत्ते ने कहा, देखा कितना ध्यान है तुम्हें मेरा। अच्छा ठीक है भाई बिल्ली, तुम जीत गई, मैं हार गया। ठीक है भाई, दोस्ती नहीं करनी ना सही, पर हम दुश्मनी बिल्कुल नहीं करेंगे। हम दोनों मित्र रहेंगे, शत्रु नहीं बनेंगे। इतना प्रॉमिस तो तुम कर ही सकती हो ना। कम से कम हम एक दूसरे के सुख दुख में तो साथ दे सकते हैं ना। क्यों, ये बात सच है ना कि झूठ? बिल्ली बोली, चलो ठीक है, लगती तो मुझे झूठ है, लेकिन मैं इसको सच मान लेती हूँ और दूर दूर से ही दोस्ती करूंगी। ठीक है? तो कहानी खत्म। कुत्ता बिल्ली दूर दूर से ही दोस्त बन गए। पास आने से तो आजकल वैसे भी मना किया गया है। बच्चों, आपने एक बात नोट की? आज ये जो कहानी मैंने आपके लिए वीव की है, इसमें मैंने सारे कौन से शब्द यूज किए? ऑपोजिट, उल्टे अर्थ वाले। इन सब शब्दों का अर्थ एक दूसरे से उल्टा था। ये कहानी मैंने शब्दों को देखकर अभी आपके सामने बनाई। अब जब मैं ये सारे शब्द कॉपी में लिखकर आपको दूंगी, आप एक बार इस वीडियो को दोबारा चलाना। जैसे जैसे शब्द आते जाएंगे वैसे वैसे कहानी में और कॉपी में दोनों मैच करेंगे, तो आपको लर्न करने में इजी हो गए। एक बार और समझा दो, समझ लेते हैं। ठीक है? उल्टे अर्थ वाले शब्द, विलोम शब्द। सही मीन्स राइट, गलत। उल्टा, सीधा, छोटा, बड़ा, लंबा। लंबा होता है लंबाई में, जैसे लंबी नदी, लंबी साड़ी, लंबी सड़क। लंबी मीन्स बहुत लंबी, इस तरह से हॉरिजॉन्टली, और छोटी, आगे पीछे, ऊपर नीचे, दायां बायां, दायां हाथ बायां हाथ, दाईं डायरेक्शन बाईं डायरेक्शन, दिन रात, सुबह शाम। इसमें बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। दिन का रात होता है, सुबह का शाम होता है। कई बार दिन का शाम और सुबह का रात लिख देते हैं बच्चे, वो गलत है। ठीक है, सुबह और शाम ऐसा समय होता है जब सूर्य की रोशनी थोड़ी कम होती है। सुबह सूरज उगता है, शाम को ढलता है। और दिन रात बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट। दिन में पूरी रोशनी, रात को पूरा अंधेरा। सो दिन रात, सुबह शाम, नया पुराना। नया is new, old is पुराना। मोटा, खूब मोटा और पतला, मोटा पतला, ठंडा, गरम। पास दूर, पास नियर, बिल्कुल नज़दीक, जैसे मैं आपके नज़दीक आ गई और अब मैं आपसे दूर हो गई। गीला सूखा, ये भी बहुत सिंपल है, जिस चीज़ में पानी लगा हो गीला हो जाता है, चाहे वो कपड़ा गीला हो या कोई भी फर्श गीला हो गया, बारिश आने से सारी धरती गीली हो जाती है, धूप उसको सुखा के सूखा कर देती है। हार जीत, हार मीन्स लूजिंग समथिंग, मैच हार गए, we lost the match, lose lose करना, और जीतना विन, हार जीत, सुख दुख और सच झूठ। बच्चों ये बीस शब्द हैं, इनमें से दस शब्द या दस से भी ग्यारह बारह शब्द हम क्लास वन में करके आए हैं। आपके लिए बिल्कुल मुश्किल भी नहीं है, वैसे भी इजी हैं और उस कहानी के माध्यम से आपको लर्न भी हो जाएंगे। अब आप कहानी को सुनते सुनते इन शब्दों को एक बार पढ़ना कॉपी में लिख के और उनको याद करना और उनके स्पेलिंग्स भी याद करना। बहुत सिंपल टॉपिक है, ठीक है। और फिर इसका गूगल फॉर्म भी मिलेगा आपको और गूगल मीट में भी मैम आपसे पूछेंगी, ठीक है। जब तक आपको ये काम मिलता है और आप इसको लिखते हो, लिखते समय लिखाई का, हैंडराइटिंग का विशेष ध्यान रखना है आपने कि सुंदर लिखना है, ठीक है। मेरी सुषमा मैम की नमस्ते, बाय, ओके।